आप देख रहे हैं Alpha Defense, Alpha Defense हिंदी में आपका स्वागत है इस चीज को डीटेल में समझने से पहले आए पहले समझ लेते हैं कि बेसिकली ट्राइ कावेरी एंजिन का इस समय स्टेटिस क्या है और इसकी प्राक्टिकल एप्लिकेशन कहां पर होने वाली है वैसे तो कावेरी एंजिन को LCA program के लिए develop किया गया था लेकिन ये एंजिन समय पर required thrust नहीं दे पाया था जिसके चलते इस एंजिन प्रोग्राम को LCA program से अलग कर दिया गया था और light combat aircraft तेजस के लिए American company GE का F404 engine यूस किया गया था आज की तारीक में कावेरी एंजिन के साथ में जितनी भी initial परिशानियां थी उन सभी को दूर कर लिया गया है लेकिन ये एंजिन केवल 73 किलो न्यूटिन का ही thrust generate करने में सक्षम है और इस समय भारतिय वाइसेना की requirement GE F404 से आगे निकल कर F414 तक पहुच चुकी है यानि कि किसी भी हालत में current form में GTRE कावेरी भारतिय वाइसेना की requirement पूर्ण नहीं कर सकता है और जब इस एंजिन को LCA program से अलग किया गया था तब ही से इसको लेकर funding बंद कर दी गई थी लेकिन thankfully घातक UCAV को लेकर ये requirement निकल कर आई थी उसी कावेरी arrow engine का dry segment लिया गया है जिसको modify करके एक UCAV program में use किया जाएगा इस engine का dry segment पूरी testing दोबारा करेगा क्योंकि इसमें UCAV के हिसाब से कुछ modifications की गई है और इसी series testing के लिए इस engine को high altitude test trials के लिए रशा ले जाया गया था जहाँ पर इसने अपनी testing complete करके desired specification से जादा बहतर performance दी है normally high altitude testing के बाद में वापस से कुछ ground testing की जाती है और उसी ground testing के लिए इस समय prototype engines बनाय जा रहे हैं इन prototype engines के लिए कुछ parts Godrej की तरफ से बनाय जाएंगे जिसको लेकर कुछ समय पहले ही उनको technology transfer की गई थी और recently हम लोगों ने देखा था कि Godrej की तरफ से अपनी facility भी launch की गई थी जिसको तेसी Thomas Madam की तरफ से inaugurate किया गया था ये चीज़ indicate करती है कि भारत सरकार की तरफ से DRDO की technology इन private sector companies को pass on की जा रही है जिससे देश में defense manufacturing का ecosystem बहतर बनेगा GTRE की तरफ से जो engines बनाय जाएंगे उनकी कुछ ground testing भारत में की जाएगी और भारत में इस testing के बाद में इन engines को रशा दोबारा ले जाएगा जहां पर इन engines को flying test bed के साथ में integrate किया जाएगा और इनके flight trials के जाएगे एक बार ये engine वहाँ पर certified हो जाएगे उसके बाद इनको भारत लाया जाएगा और actual घातक UCAV के साथ में इनको integrate किया जाएगा बहुत सारे लोगों की तरफ से पूछा जा रहा है कि क्या इन engines की testing complete होने के बाद में इनमें requirement के हिसाब से afterburner लगा कर fighter jet requirement को पूर्ण किया जा सकेगा देखिए आपको ये समझना पड़ेगा कि ये engines already एक after burning turbo fan engine का modified variant है जिसके dry segment को लेकर इस engine को बनाया जा रहा है यानि कि इस engine के basis पर अगर आप एक after burning engine बनाते हैं तो उस शमता के साथ में engine already आपके पास में मौझूद है लेकिन उस class के thrust generating engine की इस समय application भारत में नहीं है और जैसा कि हम लोगों ने वीडियो में आपको पहले बताया है कि भारत सरकार की तरफ से इस engine को लेकर funding बंद कर दी गई है और GTRE काफी समय से चा रही है कि उनको एक LCA तेजस aircraft मिल जाए जिसके उपर इस engine को integrate करके वो लोग एक limited profile में इस fighter jet को उड़ा सकें लेकिन current scheme of things में ये चीज होती हुई नजर नहीं आ रही है और most likely एक बार जब ये dry engine production में चला जाएगा तो भारत सरकार के पास में GTRE को लेकर confidence बढ़ेगा और hopefully तब जाकर GTRE को और funds मिल सकेंगे जिससे ये engine program आगे बढ़ पाएगा इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं कि अवल इतना ही वीडियो को अंधे तक देखने के लिए धन्यवाद देखते रहे है आलफा डिफेंस जैहेंद